अब चलते हैं सम्मिश्र संख्या का मापांक, या फिर जिसे मॉड्यूलस भी कहते हैं, मॉड्यूलस ऑफ COMPLEX NUMBER। यदि एक सम्मिश्र संख्या दी गई हो z equal to x plus iota y, यहाँ पर x रियल पार्ट है और ये जो आयोटा के साथ जो है वो इमेजिनरी पार्ट है, तो इसके मापांक को मॉड्यूलस z से प्रदर्शित करते हैं और इसका अर्थ होता है square root of x square plus y square, या फिर दूसरे शब्दों में आप इसे लिख सकते हैं square root of real part of z का square plus imaginary part of z का स्क्वायर। अब ये देखिए कि यहाँ पर वर्गमूल के अंदर जो कुछ भी राशि है ये वर्ग में है, तो इससे हम ये कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि जो भी हमें संख्या मिलेगी वो greater than और इक्वल टू ज़ीरो मिलेगी। इसका मतलब ये कि समित संख्या या तो ज़ीरो मिलेगी या तो धनात्मक संख्या मिलेगी। तो इस तरीके से हम इसे लिख सकते हैं mod z is greater than और इक्वल टू ज़ीरो। ये कंसेप्ट है जो कि आगे भी आपको काम आने वाला है काफ़ी सारे प्रश्नों को हल करने में। तो चलिए एक COMPLEX NUMBER लेते हैं z two equal to one plus two iota. अगर हम एक कॉम्प्लेक्स प्लेन या आर्गंड समतल की रचना करें तो आपने पिछले कक्षा में कार्तीय निर्देशांक पद्धति पढ़ाई है, तो ये वही अक्ष है, ये मूल बिंदु शून्य है। एक्स एक्सिस जो है इसमें हम रियल पार्ट या वास्तविक भाग को प्रदर्शित करेंगे और ये जो वाई एक्सिस है इसमें हम समित संख्या के काल्पनिक भाग को प्रदर्शित करेंगे। तो वन प्लस टू आयोटा, तो आपने ये ग्राफ देखा ही है, जिस तरीके से ग्राफ होता है सिमिलरली यहाँ पर हम उसको ड्रॉ कर सकते हैं। वन प्लस टू आयोटा, तो ये जो, अ, COMPLEX NUMBER है जेड टू, इसका रियल पार्ट वन है और ये जो COMPLEX NUMBER है जेड टू, इसका इमेजिनरी पार्ट है टू है। तो देखिए ये वन टू थ्री फोर इस तरीके से आगे बढ़ सकते हैं। रियल पार्ट जो है ये वन है, ये वाला नंबर, और इमेजिनरी पार्ट जो है वो टू है, तो ये वन और टू, तो ये जो वन और टू जिस पॉइंट पर इंटरसेक्ट करेंगे इसी पॉइंट को हम वन टू कहेंगे। तो ये जो वन टू हमें मिला है, ये क्रमिक युग्म मिला है, यदि इसे हम P मान करके चलें पी वन टू, तो मूल बिंदु से इस बिंदु के बीच की जो दूरी है ओ पी, यही ओ पी को हम उस समित संख्या का मापांक या मॉड्यूलस कहते हैं। एक बार फिर से देखते हैं, समित संख्या का जो मापांक है वह उस, तो यहाँ पर ये जो ओ पी है ये इस आर्गंड समतल में मूल बिंदु से उस क्रमिक युग्म या फिर उस बिंदु की दूरी है जो इस समित संख्या को प्रदर्शित करती है। तो हमने यहाँ पे देखा था कि मॉड z जो होता है वो square root of real part का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट का स्क्वायर होता है। तो हमने यहाँ पे देखा कि ये जो समित संख्या z2 है इसका वास्तविक भाग एक है और काल्पनिक भाग ये दो है या फिर टू है। तो इसीलिए हम लिखेंगे mod of z2 equal to square root of real part का स्क्वायर, इसका मतलब है वन का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट का स्क्वायर, ये टू है। इसे आगे हल करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, one plus four equal to square root over five. Similarly अगर हम एक दूसरी COMPLEX NUMBER देखें z three equal to one minus two iota, तो ये हमें क्या मिलेगा, z3 का mod equal to square root of one का स्क्वायर, रियल पार्ट ये है, और इमेजिनरी पार्ट क्या है, माइनस टू, तो यहाँ पर हम लिखेंगे माइनस टू का square, that is square root over one plus four square root five. तो ये देखिए कि वन माइनस टू आयोटा को पहले हम प्लॉट कर लेते हैं, वन रियल पार्ट है ये वन और माइनस टू, ये माइनस वन और ये माइनस टू, ये वन और माइनस टू जहाँ पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं दोनों लाइन अगर हम ड्रॉ करें तो ये जो पॉइंट हमें मिल रहा है ये वन माइनस टू है। तो यहाँ से इस बिंदु के बीच की दूरी और यहाँ से इस बिंदु के बीच की दूरी, यदि इसे हम क्यू ले लें तो ओ क्यू और ओ पी आपस में बराबर हैं, क्योंकि दूरी ऋणात्मक नहीं होती। यहाँ पर हमें स्क्वायर रूट फाइव और स्क्वायर रूट फाइव मिला था। आप देखेंगे कि ये जो समित संख्या वन प्लस टू आयोटा है और ये वन माइनस टू आयोटा, इसका जो कंजुगेट या संयुग्मी z2 का संयुग्मी z3 है और z3 का जो संयुग्मी है ये z2 है। तो दो समित संख्याएँ जो कि आपस में एक दूसरे के संयुग्मी है उनका मॉड्यूलस बराबर होता है। अब चलते हैं कि ये modulus of a COMPLEX NUMBER या फिर समित संख्या की मापांक की आवश्यकता क्या पड़ी या क्यों पड़ी। तो किसी भी समित संख्या को आप इस तरीके से तुलना नहीं कर सकते, ये ये संख्या समित संख्या छोटी है या फिर ये बड़ी है, ये बिल्कुल ही गलत है, ये इसका कोई भी अर्थ नहीं है। लेकिन यदि यहाँ पर हम मॉड्यूलस लगा दें तो ये एक मीनिंगफुल स्टेटमेंट बन जाता है कि mod of z two is greater than mod of z four, या फिर z2 एक समित संख्या है, इसका मापांक z4 एक दूसरी समित संख्या है उसके मापांक से बड़ा है। आगे चलते हैं, सम्मिश्र संख्या का व्युत्क्रम या reciprocal of a COMPLEX NUMBER। यदि एक समित संख्या z equal to a plus iota b अगर दिया गया है तो उसका जो व्युत्क्रम है वो वन अपॉन जेड होगा। तो इसे यदि हम हल करें one upon a plus iota b और इसे जब आगे हल कर लेंगे तो जो हमें मान मिलेगा वो इस समित संख्या का व्युत्क्रम होगा। या फिर दूसरे शब्दों में ऐसा कह सकते हैं कि दो ऐसे समित संख्याओं का गुणनफल यदि एक आता है तो वो एक दूसरे के व्युत्क्रम कहलाते हैं। तो देखिए यहाँ पर ये z है और ये z1 है, z इंटू अगर आप ये एक समित संख्या है z a plus iota b और वन अपॉन जेड हमें मिला one upon a plus iota b. दोनों का जब गुणा करेंगे तो हमें मिल जाएगा एक। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि ये जो दोनों समित संख्याएं हैं एक दूसरे के व्युत्क्रम है या फिर रेसिप्रोकल है। इसे आगे और हल कर सकते हैं वो इस तरीके से कि यहाँ पर जो हर में समित संख्या है उसके संयुग्मी से गुणा और भाग कर दीजिए। तो ये जो संयुग्मी इसका क्या मिलेगा, ए प्लस आयोटा बी का ए माइनस आयोटा बी। तो उसी संख्या से गुणा व भाग कर दीजिए, अंश में आपको मिलेगा ए माइनस आयोटा बी। और ये देखिए ए प्लस बी और ए माइनस बी, थोड़ी देर पहले हमने इसे और हल किया था, A plus B into A minus B, ये होता है A square minus B square. इसे हल करेंगे तो मिलेगा A square minus iota square B square. और आपको पता है कि आयोटा स्क्वायर की जो वैल्यू होती है वो माइनस वन होती है। यहाँ पर वो मान पुट कर देंगे तो हमें मिलेगा A minus iota B upon A square minus और माइनस प्लस, यहाँ पे आयोटा के स्क्वायर की वैल्यू हम रख देते हैं तो हमें जो वैल्यू मिलेगी ये मिलेगी प्लस बी स्क्वायर। तो इस तरीके से आप लिख सकते हैं one upon z equal to A upon A square plus B square minus iota into B upon A square plus B square. तो ये जो समित संख्या में दी गई थी z equal to A plus iota B, इसका व्युत्क्रम या रेसिप्रोकल हमें मिला one upon z equal to A upon A square plus B square minus iota into B upon A square plus B square. तो इसका एक प्रश्न देख लेते हैं। यदि z one equal to two plus three iota हो तो इसका हमें व्युत्क्रम ज्ञात करना है। इसका व्युत्क्रम क्या होगा, one upon z one. One upon z one के लिए हम क्या लिखेंगे, one upon two plus three iota. इसे आगे हल करने के लिए ये जो समित संख्या है इसके संयुग्मी से गुणा और भाग करेंगे, जो कि है two minus three iota upon two minus three iota. अब जब गुणा करेंगे तो अंश में हमें मिलेगा टू माइनस थ्री आयोटा, ये A plus B into A minus B, A square minus B square. इसे आगे हल कर लीजिए, टू माइनस थ्री आयोटा, टू का स्क्वायर फोर मिल जाएगा, माइनस आयोटा स्क्वायर या और थ्री का स्क्वायर करेंगे तो आपको मिलेगा नाइन आयोटा स्क्वायर। और आपको पता है कि आयोटा स्क्वायर जो होता है ये माइनस वन होता है, ये वैल्यू हम यहाँ पर पुट कर देंगे तो हमें मिल जाएगा two minus three iota upon four plus nine, that is two minus three iota upon thirteen. या फिर इसे आप लिख सकते हैं two by thirteen minus three upon thirteen into iota. तो ये जो हमें समित संख्या दी गई थी टू प्लस थ्री आयोटा, इसका व्युत्क्रम या रेसिप्रोकल हमें मिला वो है two by thirteen minus three by thirteen into iota.
सम्मिश्र संख्या को उसके मानक रूप या फिर प्रमाणिक रूप में लिखना बहुत ही आवश्यक है। इसके ज़रिए हम काफ़ी सारे समस्याओं को बड़े आसान तरीके से हल कर सकते हैं। तो आइए अब इसे हम बोर्ड पर देखते हैं। आगे चलते हैं। प्रश्न में दिया गया कि जो समित संख्या है उसे हमें मानक रूप में लिखना है। वन माइनस आयोटा ये एक अलग समित संख्या है और minus one plus six iota ये एक दूसरी समित संख्या है और दोनों के बीच में ऋण चिन्ह लगा है। इसका मतलब है यहाँ पर हमें व्यकलन करना है। आगे हल करने के लिए सबसे पहले आप ये जो ब्रैकेट है इसे ओपन करेंगे तो मिलेगा वन माइनस आयोटा और माइनस और माइनस प्लस वन और ये माइनस और ये प्लस का जब गुणा करेंगे तो आपको मिलेगा minus six iota. Real part या वास्तविक भाग वास्तविक भाग के साथ जुड़ता है या घटता है उसी तरीके से, तो वन प्लस वन यहाँ पर हम टू लिख लेंगे और ये माइनस आयोटा और ये माइनस सिक्स आयोटा ये आपको मिल जाएगा माइनस सेवन आयोटा। ये कैसे करते हैं थोड़ी देर पहले हम देख चुके हैं। तो ये जो हमें मिला ये मानक रूप में है क्योंकि समित संख्या को हम लिखते हैं z equal to x plus iota y या फिर z equal to a plus iota b के फॉर्म पे। ये रियल पार्ट है और ये इमेजिनरी पार्ट है। ये दो अलग अलग समित संख्याएं थी, उसे हमने हल करके मानक रूप में लिखा है। एक दूसरी समित संख्या दी गई है one upon three minus four iota. तो ये जो रूप है ये वन बाई जेड के फॉर्म पे है और हमें इसे जेड के रूप में प्रदर्शित करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हर के संयुग्मी के साथ गुणा व भाग करना है, ये हम पहले भी कर चुके हैं। तो ये जो हर है इसका संयुग्मी क्या होगा, थ्री प्लस फोर आयोटा और थ्री प्लस फोर आयोटा। तो इसका संयुग्मी से गुणा और हम भाग कर रहे हैं। अंश का गुणा अंश के साथ होगा तो हमें मिल जाएगा three plus four iota upon, ये देखिए ए माइनस बी और ए प्लस बी के फॉर्म पर है, तो ये हमें मिल जाएगा a square minus b square. आगे हल कर लेते हैं, three plus four iota upon three का square nine minus sixteen iota square. और आपको पता है कि आयोटा स्क्वायर जो है ये माइनस वन के इक्वल होता है, तो यहाँ पर हम मान रख देते हैं तो ये हमें मिल जाएगा three plus four iota upon nine, ये आयोटा स्क्वायर है, माइनस और माइनस प्लस सिक्सटीन हो जाएगा, three plus four iota upon twenty five या फिर three by twenty five plus four by twenty five into iota. तो इस तरीके से दिए गए प्रश्नों को आप हल करके मानक रूप में लिख सकते हैं। तो प्रश्न में दिया गया है कि थ्री माइनस टू आयोटा को उसके संयुग्मी से गुणा कीजिए। तो सबसे पहले हम लिखेंगे कि माना जो दी गई समित संख्या है ये z है, थ्री माइनस टू आयोटा है, और अब इसका हमें संयुग्मी लिखना है। आप जानते हैं कि किसी समित संख्या के संयुग्मी को z बार से प्रदर्शित करते हैं और हमें करना क्या होता है, रियल पार्ट या वास्तविक भाग और अधिकल्पित भाग के बीच में जो साइन होता है उसे हमें परिवर्तित करना होता है। यहाँ पर जो चिन्ह है ये ऋण है, तो हम यहाँ पर धन चिन्ह लगा करके लिख देंगे। तो इस तरीके से ये जो समित संख्या z equal to three minus two iota है उसका संयुग्मी या फिर conjugate z bar equal to three plus two iota में मिल गया।
तो इन दोनों समित संख्याओं को गुणा करना है। तो इसके पहले हमने देखा था कि समित संख्याओं को कैसे गुणा किया जाता है। Z into z bar equal to three minus two iota और थ्री प्लस टू आयोटा, दोनों समित संख्याओं को हमने एज इट इज लिख दिया है। अब ये देखिए ए प्लस बी और ए माइनस बी के फॉर्म में डायरेक्टली आप A square minus B square को यूज़ करते हुए भी लिख सकते हैं, अदरवाइज सिंपली आप गुणा करना चाहें तो गुणा भी कर सकते हैं। तो three into three plus two iota, फिर ये माइनस टू आयोटा का जो गुणा है ये पूरे पदों के साथ होगा three plus two iota. Three into three nine, three into six that is six iota, minus three into two that is six iota, minus और plus minus two into two that is four, और आयोटा और आयोटा का जब गुणा करेंगे तो आपको मिल जाएगा आयोटा स्क्वायर। ये देखिए ये सिक्स आयोटा प्लस है और ये सिक्स आयोटा माइनस है, दोनों कैंसिल हो जाएंगे, आपको मिलेगा nine minus four iota square. और आपको पता है आयोटा स्क्वायर की जो वैल्यू होती है ये माइनस वन होती है, यहाँ पर हम वैल्यू पुट कर देंगे तो नाइन माइनस और ये फोर इंटू माइनस, तो nine plus four that is thirteen. तो इस तरीके से हम ये देख पा रहे हैं कि ये जो समित संख्या three plus, three minus two iota था उसका और उसके संयुग्मी का जो गुणा है वो हमें तेरह मिला है। अगला प्रश्न है one upon three plus four iota का संयुग्मी लिखिए। तो पहले आप ये देख पा रहे हैं कि ये वन अपॉन जेड के फॉर्म पे है, तो पहले हमें इसे मानक रूप में परिवर्तित करना है। तो माना z equal to one upon three plus four iota, इसे आगे हल करने के लिए हम करेंगे इसके संयुग्मी से गुणा और भाग करेंगे। तो इसका संयुग्मी क्या मिलेगा, three minus four iota. Three minus four iota से गुणा कीजिए, थ्री माइनस फोर आयोटा से भाग कीजिए। कैसे हल करते हैं हम देख चुके हैं। ये हमें मिल जाएगा a plus b into a minus b, a square minus b square. इसे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा three minus four iota upon nine plus sixteen. ये फोर का स्क्वायर सिक्सटीन आएगा और ये आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन होती है, इसे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा plus sixteen. Ultimately three minus four iota upon twenty five, या फिर इसे आप लिख सकते हैं three upon twenty five minus four upon twenty five into iota. तो ये हमें समित संख्या मिल गई थी। अब इस समित संख्या का संयुग्मी हमें लिखना है जेड बार। जेड बार कैसे लिखते हैं, वास्तविक भाग और अधिकल्पित भाग के बीच में जो चिन्ह है उसे बदलकर हम लिख देते हैं। तो यहाँ पर ये माइनस है उसे हम प्लस लिख देंगे, तो हमें मिलेगा z bar equal to three upon twenty five plus four upon twenty five iota. तो इस तरीके से हम, हमने ये उत्तर निकाल लिया है। ये one upon three plus four iota का जो संयुग्मी है वो three upon twenty five plus four upon twenty five into iota. अगला प्रश्न दिया गया है one plus iota upon one minus iota का power n equal to one हो तो एन का न्यूनतम पूर्णांक मान ज्ञात कीजिए। तो पहले हमें one upon one plus iota upon one minus iota इसे हल कर लेना है, फिर हम दूसरे पार्ट पे चलेंगे।
तो चलिए one plus iota upon one minus iota, ये दो अलग अलग समित संख्याओं के भाग के रूप में दिया गया है। तो इसे हम पहले हल करेंगे और मान लेते हैं कि ये z के बराबर है। तो इसे हल करने के लिए क्या करेंगे, हर के संयुग्मी के साथ गुणा व भाग करेंगे। तो वन माइनस आयोटा का संयुग्मी वन प्लस आयोटा, इसे गुणा व भाग कर रहे हैं। अब ये देखिए one plus iota one plus iota, तो ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर आपको पता है, ये होता है A square plus two A B plus B square. इस तरीके से आप डायरेक्टली भी उसे यूज़ कर सकते हैं या फिर जैसा सामान्य तरीके से हम गुणा करते हैं वो भी कर सकते हैं। ये देखिए ए माइनस बी और ए प्लस बी है तो वो A square minus B square हो जाएगा। चलिए पहले हम अंश को हल, हल कर लेते हैं। ए प्लस बी का whole square that is A square plus two into A into B plus B square. तो हमें मिल गया one square plus two into one into iota plus iota square. अब यहाँ पर ए माइनस बी और ए प्लस बी है तो हमें मिल जाएगा A square minus B square. आगे हल करते हैं, ये वन हो जाएगा और ये प्लस टू आयोटा हो जाएगा और आपको पता है कि आयोटा स्क्वायर माइनस वन होता है, वैल्यू हम यहाँ पर पुट कर देते हैं माइनस वन। सिमिलरली वन का स्क्वायर वन हो जाएगा और ये आयोटा स्क्वायर माइनस वन और माइनस और माइनस वन करके हम इसे लिख सकते हैं प्लस वन। अब ये देखिए ये प्लस वन और ये माइनस वन दोनों आपस में कैंसिल हो जाएँगे तो हमें मिलेगा टू आयोटा और नीचे में one plus one that is two. इसे और आगे हल कर लेंगे तो आपको मिल गया आयोटा। और हमें क्या कहा गया है कि एन का मान ज्ञात करना है, कैसा मान, न्यूनतम पूर्णांक मान। तो हम इसे इस तरीके से लिख सकते हैं one plus iota upon one minus iota का power n equal to one, ये दिया गया है। अब इसे हमने हल किया है इस पद को तो हमें क्या मिला है आयोटा। तो आयोटा का power n equal to one, n का हमें वह न्यूनतम मान ज्ञात करना है, पूर्णांक मान ज्ञात करना है जिसके लिए हमें इक्वल टू वन मिलता है। तो आपको ये पता है कि iota equal to square root minus one होता है, iota square equal to minus one होता है, आयोटा का पावर थ्री माइनस आयोटा होता है और आयोटा का पावर फोर जो होता है ये प्लस वन होता है। तो यहाँ पर आप बड़े आसानी से लिख सकते हैं कि ये जो n का मान है ये चार होगा या फोर होगा, तभी वह ये एक न्यूनतम मान है जिसके लिए हमें प्लस वन मिलता है। इसके बाद अगर आप आयोटा का पावर एट भी लिखेंगे तो वो भी हमें प्लस वन मिलने वाला है, लेकिन n का जो मान है वो न्यूनतम मान होना चाहिए। तो इस वजह से हम यहाँ पर लिखेंगे आयोटा का power n equal to iota का पावर फोर इक्वल टू वन। ये आयोटा और आयोटा दोनों समान हैं, आधार समान होने पर घातों की तुलना कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमें मिल जाएगा n इक्वल टू फोर। तो ये n equal to four n का वह न्यूनतम पूर्णांक मान है जिसके लिए हमें one plus iota upon one minus iota का power n equal to one मिलता है। अब हम देखते हैं कि सम्मिश्र संख्याओं का वर्गमूल कैसे निकाला जाता है।
तो हम ये मान के चलते हैं कि एक सम्मिश्र संख्या दी गई है z equal to a plus iota b और इसा, इसका हमें वर्गमूल निकालना है। तो इसे हम लिखेंगे वर्गमूल z या स्क्वायर रूट z बराबर a plus iota b का स्क्वायर रूट। और हम ये मान के चलते हैं कि ये एक दूसरी सम्मिश्र संख्या x plus iota y के बराबर है। तो अल्टीमेटली हमें x और y का जो मान है वो ज्ञात करना है। तो इसे हम समीकरण एक दे देते हैं। दोनों पक्षों का जब वर्ग करेंगे तो यहाँ से वर्गमूल हट जाएगा, तो हमें मिलेगा a plus iota b equal to दोनों पक्षों का वर्ग हो जाएगा, a plus B का whole square that is a square plus two a b plus b square, उस फार्मूले का हम इस्तेमाल कर सकते हैं। ये मिलेगा x square plus iota square y square plus two iota x y, और ये हम जानते हैं कि आयोटा स्क्वायर माइनस वन होता है, वो वैल्यू हम यहाँ पर पुट कर देंगे तो हमें मिलेगा a plus iota b equal to x square minus y square plus two iota x y. अब ये देखिए कि यहाँ पर ये वास्तविक भाग है और ये अधिकल्पित भाग है या काल्पनिक भाग है। उसी तरीके से लेफ्ट हैंड साइड में a जो है ये वास्तविक संख्या है और वास्तविक भाग है, और ये आयोटा b ये जो है अधिकल्पित या काल्पनिक भाग है। तो तुलना करने पर हमें क्या मिलेगा, x square minus y square equal to a square. ये देखिए इसका ये जो वास्तविक भाग है x square minus y square ये ए के बराबर होगा, x square minus y square equal to a, और यहाँ पर देखिए ये टू आयोटा एक्स वाई है और यहाँ पे आयोटा बी है, तो इसका मतलब ये कि two x y equal to b, ये समीकरण एक है, इसे समीकरण दो नाम दे देते हैं और ये समीकरण तीन। और इसके बाद हम एक फार्मूला है जिसका इस्तेमाल करेंगे, ये है x square plus y square का whole square equal to x square minus y square का whole square plus four x square y square. इसे जब आप एक्सपैंड करेंगे बोथ साइड में तो आपको ये इक्वलिटी मिल जाएगी। ये एक सर्वसमीका है कि जिसका इस्तेमाल हम अब करने वाले हैं। तो देखिए x square plus y square का whole square equal to x square minus y square का whole square plus four x square y square. ये दूसरे और तीसरे समीकरण में जो हमें मान मिला है उसका हम इस्तेमाल करेंगे। देखिए x square plus y square इसकी वैल्यू हमें निकालनी है, x square minus y square की वैल्यू ए है तो यहाँ पर हम पुट करेंगे, मिलेगा a square four x square y square. ये जो समीकरण तीन में two x y equal to b है, दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे तो हमें मिल जाएगा four x square y square. तो यहाँ पर राइट हैंड साइड में हमें बी स्क्वायर मिल जाएगा प्लस बी स्क्वायर। अब जब लेफ्ट हैंड साइड में वर्ग को हटाएंगे या स्क्वायर को हटाएंगे तो हमें मिलेगा x square plus y square equal to square root over a square plus b square.
अब इस समीकरण को हम नाम दे देते हैं चार का। अल्टीमेटली हमें x और y का मान ज्ञात करना है, तो हमारे पास समीकरण दो है और चार है। इन दोनों को एक बार जोड़ेंगे तो एक वैल्यू मिलेगी, एक चर राशि का मान मिलेगा, और एक बार घटाएँगे तो दूसरे चर राशि का मान मिलेगा। तो हम समीकरण चार में दो को जोड़ देते हैं। तो देखिए x square plus y square plus x square minus y square, ये left hand side and then ये वाला लेफ्ट हैंड साइड हमने यहाँ पे लिख दिया है। राइट हैंड साइड में आ जाएगा square root over a square plus b square, और यहाँ पर ये जो ए है ये हम यहाँ पर लिख लेंगे ए। देखिए वाई स्क्वायर और वाई स्क्वायर दोनों यहाँ पर ये पॉजिटिव और ये निगेटिव है, कैंसिल हो जाएगा। अल्टीमेटली हमें मिलेगा two x square equal to square root over a square plus b square यहाँ पर है और ये प्लस ए। दो का या फिर टू का यहाँ पे मल्टीप्लाई हुआ है, लेफ्ट हैंड साइड में ले आएँगे तो वो डिवीजन में आ जाएगा, या फिर ये वन बाई टू ऐसा लिख सकते हैं, square root over a square plus b square plus a. देखिए यहाँ पर ये एक्स स्क्वायर का मान है, तो यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा, x equal to plus minus root over one by two, और ये पूरी की पूरी क्वांटिटी इसके अंदर आ जाएगी, that is square root over a square plus b square plus a. इसी तरीके से चार और दो को हमने जोड़ा है, अब चार में हम समीकरण दो को घटा देंगे। अब घटाने के लिए क्या करना होगा, सिंपली ऑपरेशन करेंगे, x square plus y square minus x square, और ये माइनस और माइनस यहाँ पर आकर के ये प्लस वाई स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ से हम लिखेंगे square root a square plus b square और ये माइनस ए आ जाएगा। ये देखिए चार है समीकरण, इसमें समीकरण दो को घटा रहे हैं। यहाँ पर एक्स स्क्वायर का मान धनात्मक है और ये ऋणात्मक है, ये दोनों कैंसिल हो जाएगा। वैल्यू जो बचेगी वो होगी two y square equal to square root over a square plus b square minus a. अब जब इसे आगे हल करेंगे तो हमें मिल जाएगा वाई स्क्वायर इक्वल टू, ये जो टू है इसका मल्टीप्लाई हुआ इधर आकर के डिवीजन में आ जाएगा, that will be one by two square root over a square plus b square minus a. देखिए ये वाई स्क्वायर है और इसको हम वाई लिखेंगे तो इसके लिए क्या करना होगा, राइट हैंड साइड में हमें स्क्वायर रूट लगाना होगा, वर्गमूल लगाना होगा। तो ये plus minus square root over one by two और फिर ये जो पूरी क्वांटिटी है हम उसे एज इट इज लिखेंगे, square root over a square plus b square minus a. तो देखिए यहाँ पर हमें जो मान मिला है ये ए का, एक्स का मान है और यहाँ पर जो मान मिला है ये वाई का मान है। तो समीकरण एक में हम देख पा रहे हैं कि square root z equal to square root a plus iota b equal to x plus iota y. तो ये जो हमें एक्स और वाई का मान, ये एक्स का मान और ये वाई का मान मिला है, उसमें हम पुट कर देंगे तो वो हमें वैल्यू मिल जाएगी। या फिर दोनों को अगर हम कंपोजिट रूप में लिखें तो फाइनल वर्गमूल A plus iota b equal to plus minus square root one by two, और इसके अंदर और स्क्वायर रूट आएगा a square plus b square plus a. ये हो गया x का मान, यहाँ से ये ब्रैकेट स्टार्ट हुआ है, देन प्लस आयोटा y, और y का मान ये है हमारे पास, ये लिखेंगे one by two square root over a square plus b square minus a, और यहाँ पर ये जो ये ब्रैकेट है यहाँ पर क्लोज होता है। तो इस तरीके से square root over a plus iota b equal to होगा plus minus square root over one by two, then again square root a square plus b square plus a plus iota, and then square root over one by two square root over a square plus b square minus a. या फिर और अगर इसे सिंप्लीफाई करना हो तो हम ये जानते हैं कि, अ, mod z equal to r equal to square root over a square plus b square होता है। आपने मॉड्यूलस में देखा है कि किसी समित संख्या का मॉड्यूलस या मापांक कैसे निकालते हैं, तो वो उसे हम आर से प्रदर्शित करते हैं, फिर मॉड जेड भी लिखते हैं। तो इस तरीके से ये जो फार्मूला है इसे हम सिंप्लीफाई कर लेंगे और हमें मिलेगा square root over a plus iota b equal to plus minus square root one by two, ये है mod z plus a plus iota square root one by two mod z minus a. तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में अगर सिर्फ आपको वैल्यू निकालनी होगी, ये प्रोसेस के मार्किंग नहीं है, तो आप डायरेक्टली इस फार्मूले को यूज़ कर सकते हैं। That is square root over a plus iota b equal to plus minus square root over one by two mod z plus a plus iota square root over one by two mod z minus a. यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि कब प्लस होगा और कब माइनस होगा। जब यहाँ पर ये जो संख्या है ए प्लस आयोटा बी, यहाँ पर अगर माइनस वैल्यू है तो आयोटा के साथ हम माइनस वैल्यू यूज़ करेंगे, और जब प्लस वैल्यू है तो बोथ साइड में, आई मीन यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, दोनों जगह प्लस साइन का इस्तेमाल होगा। तो देखिए यहाँ पर जब प्लस वैल्यू है तो यहाँ पर प्लस साइन यूज़ होगा, और जब ए माइनस आयोटा बी होगा तब हम वहाँ पर माइनस वैल्यू का यूज़ करेंगे। ये वैल्यू हमें मिलने वाली है one by two square root over a square plus b square plus a, और यहाँ पर ये माइनस साइन हो जाएगा। देन अगेन हम यूज़ करेंगे one by two square root over a square plus b square minus a. तो इस तरीके से हम किसी सम, दिए गए समित संख्या का वर्गमूल ज्ञात करेंगे। तो इससे संबंधित एक प्रश्न देखते हैं, इससे आपको ज़्यादा अच्छे से क्लियर होगा।